जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Hare Krishna Vastu tips में। 10 मार्च रविवार के दिन पड़ी फागुन मास की अमावस्या तिथि। बहुत ही ज़्यादा खास है ये। हर अमावस्या तिथि बहुत ज़्यादा खास होती है। आप सब जानते हैं दीपावली का पर्व किस दिन मनाया जाता है, वो भी अमावस्या की तिथि होती है। अमावस्या की तिथि के दिन रात्रि के समय हम माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करते हैं। माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करते हैं कि आपके घर में, हम सभी के घर में वो स्थिर रूप से वास करें, अपनी कृपा दृष्टि हम पे करें, कोई भी आर्थिक तंगी वो सारी दूर हो जाए। तो हर एक अमावस्या तिथि कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ के लिए महत्वपूर्ण होती है। तो आप अगर अमावस्या तिथि पर चौमुखी दीपक का ये खास उपाय अपनाते हैं तो जितनी भी आर्थिक तंगी है वो सारी दूर होती है। आज मैं आपके साथ एक ऐसा ही ज्योतिष उपाय लेकर आई हूँ जिसको करके आप अपने जीवन की समस्त परेशानियों और कष्टों को दूर कर सकते हैं। घर में पैसा टिकता नहीं है, आमदनी अठन्नी है, खर्चा रुपया है। ऐसी स्थिति में क्या करें? ऐसी स्थिति में कर लीजिए चौमुखी दीपक और एक रुपये के सिक्के का ये अचूक सा उपाय। तो चलिए वीडियो में बढ़ने आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा हर हर महादेव अवश्य लिखें। आपके घर में माँ लक्ष्मी की असीम कृपा दृष्टि सदैव बनी रहेगी। किसी भी अमावस्या तिथि से आप इस कार्य को कर सकते हैं। इसलिए कि देखिए हर एक अमावस्या तिथि बहुत विशेष महत्व रखती है। जैसे कि आज है 10 मार्च 2024 रविवार का दिन और अमावस्या तिथि। आज की अमावस्या तिथि से ये उपाय शुरू करें और कम से कम आप ये पूरी आने वाली अगली अमावस्या तिथि तक करते रहें। फिर देखिए चमत्कार आपके घर में आपको स्वयं परिवर्तन दिखना शुरू हो जाएगा। दस दस रुपये से आपके पास सेविंग होगी। घर के दो लोग कमा रहे मगर पैसा बिल्कुल नहीं टिक रहा, ऐसी स्थिति बनी हुई है। पैसा टिकना शुरू हो जाएगा, फिजूल खर्ची बंद हो जाएगी, किसी का स्वास्थ्य अगर खराब है तो ठीक हो जाएगा, घर में कलह, लड़ाई झगड़े, नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है तो वो सब चीज़ें ठीक होंगी, सिर्फ मात्र एक चौमुखी दीपक के इस उपाय से। आपने करना क्या है, देखिए चौमुखी दीपक कैसे बनेगा। आप मिट्टी का भी ले सकते हैं, मिट्टी का दीपक ले लीजिए। अगर आप मिट्टी का दीपक नहीं ले रहे हैं तो चौमुखी दीपक आप अपने घर में आटे से ही बना लें। आपने ये उपाय किस दिन से शुरू करना है? अमावस्या तिथि से। अमावस्या तिथि की रात को सोने के पहले आपने इस उपाय को करना है। जब भी आप सोते हैं, आपके घर में सोने जा रहे हैं, उससे पहले आप पूरी तैयारी कर लीजिए। अपनी रसोई घर को ज़रूर साफ़ रखेंगे, गंदा नहीं छोड़ेंगे, रसोई घर साफ़ रखेंगे। अब आप आटे से एक चौमुखी दीपक बना लेंगे। चौमुखी दीपक बना लीजिए। उसके बाद आपने करना क्या है, लाल धागे की बाती बना लीजिए और बाती बनाने के बाद आपने इसके अंदर सरसों का तेल या फिर शुद्ध देसी घी डाल देना है। डालने के बाद आपने इसके अंदर डालने है एक चीज़, वो है एक रुपये का सिक्का। उस सिक्के को डाल दीजिए। अब इस दीपक को ले जाकर आपने अपने घर के अंदर की तरफ से जो भी आपकी दिशा पड़ती है, आपके सीधे हाथ की तरफ, जैसे आप खड़े होते हैं और आपका जहाँ सीधा हाथ पड़ता है उस हाथ की तरफ आपने इस दीपक को रख देना है। रोज़ प्रतिदिन आपने आने वाली अगली अमावस्या तिथि तक इस उपाय को करना है और उसके बाद आप देखेंगे परिवर्तन। बहुत ही छोटा सा सरल सा ये उपाय है। आटा तो आटे का दीपक अगर आप रोज़ बना रहे हैं तो अति उत्तम है, नहीं बना रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप चौमुखी दीपक ले लीजिए। मार्केट में आपको ईजिली मिट्टी का दीपक मिल जाएगा, किसी धातु का भी मिल जाएगा, आप वो दीपक भी ले सकते हैं। अगर आप आटे का बना रहे हैं तो रोज़ सुबह आप क्या करेंगे, छोटा सा ही दीपक बना रहे हैं आप, उसकी बाती हटा दीजिए, एक रुपये का सिक्का फिर से उठा के अपने मंदिर में रख दीजिए। इसलिए कि आपने सिक्का नहीं बदलना है, आपने इसी ही सिक्के को हर रोज़ प्रतिदिन उस दीपक में डालना है। तो इस सिक्के को उठा के मंदिर में रखिए और उस आटे की लोई को ले जाकर गौ माता को खिला दीजिए, या तो फिर आप किसी भी वृक्ष पेड़ के नीचे इसको रख सकते हैं। इस तरह से करते हैं ना तो आपके जीवन के समस्त कष्ट दूर होते हैं। और ख़ास आपने चौमुखी दीपक, एक दीपक हर अमावस्या के दिन, अब अमावस्या तिथि चाहे वो किसी भी दिन को पड़ रही हो, हर अमावस्या तिथि को रात्रि के नौ बजे के बाद चौमुखी दीपक बनाएं, उसके अंदर आप सात लौंग डाल दें और इस दीपक को ले जाकर आपने जलाना का है पीपल के वृक्ष के पास। कोई सा भी दिन हो ये मैटर नहीं रखता है, आपने सिर्फ एक दीपक बनाना है, चौमुखी दीपक, और इस दीपक को नौ बजे के अंतर्काल में जो टाइम पीरियड है उसके अंदर ही आपने ले जाकर जलाना है। सरसों के तेल का जला सकते हैं, शुद्ध देसी घी का जला सकते हैं और इस दीपक में आपने सात लौंग ज़रूर डालनी है और फिर इसे ले जाके दीपक को पीपल के वृक्ष के पास जला के चले आना है और तीन परिक्रमा लगानी है। तीन परिक्रमा लगाते हुए सीधा अपने घर आ जाइए। ये उपाय अगर आप हर अमावस्या तिथि पे करते हैं तो आपको आपके पितरों का बहुत सारा आशीर्वाद प्राप्त होता है, आपके जीवन के समस्त कष्ट दूर होते हैं। तो अपना के छोटे छोटे से उपाय आप मुझे आजमा सकते हैं। जीवन में परिवर्तन आए तो फिर कहना और कमेंट्स बॉक्स में फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।